So hello everyone, welcome to special study. आज के इस स्पेशल वीडियो में हम मुख्यमंत्री मतलब कि चीफ मिनिस्टर से बनने वाले जितने भी टॉप एमसीक्यू हैं, जितने भी टॉप क्वेश्चंस हैं जो कि अभी तक सभी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, उन सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और यकीन मानो कि अगर इस वीडियो को, इस टॉपिक को अगर देख देख लेते हो तो अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो यकीन मानो एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं तो क्या होते हैं? निर्वाचित होते हैं, मनोनीत होते हैं, नियुक्त होते हैं या चयनित होते हैं? तो याद रखिएगा जो राज्य के सीएम होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं, उनको निर्वाचित किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति करते हैं राज्यपाल करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, मुख्यमंत्री की नियुक्ति संविधान के किस आर्टिकल के तहत की जाती है? तो मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति होती है आर्टिकल एक मतलब कि वन सिक्स थ्री के तहत की जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, सामान्यतः राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं तो क्या होते हैं? विधानसभा में बहुमत दल का नेता, विधानसभा में बहुमत दल का नेता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा, काफ़ी बार एग्जाम में देखने को मिला है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष जो होते हैं वो होते हैं मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है, राज्य मंत्रिपरिषद का निर्माता, संहारक एवं प्राणदाता होता है तो कौन होता है? मुख्यमंत्री। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, राज्य मंत्रिपरिषद रूपी जहाज के निर्देशन चक्र का चालक होता है तो कौन होता है? मुख्यमंत्री। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करें, राज्यपाल एवं मंत्रिपरिषद के बीच की कड़ी होती है, पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका क्या हो सकता है इसका सही आंसर? तो राज्यपाल एवं मंत्रिपरिषद के बीच की कड़ी मुख्यमंत्री होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य के मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो किसी राज्य के मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है दोस्तों? मुख्यमंत्री। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट होगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो राज्य का मुख्यमंत्री जो होता है विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है।
सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और आपको दोस्तों मैं बता दूं कि मैंने इससे पहले Indian Geography को टॉपिक वाइज एमसीक्यू के रूप में कवर किया है और पॉलिटी के भी ऑलरेडी कई सारे टॉपिक से मैंने कवर करवा चुका हूं। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो ऊपर दिए गए आई लिंक पर या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से जाकर उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखिएगा ताकि आपका जीके और भी अच्छा हो सके और काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए। तो प्लीज़ उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। राज्य का मुख्यमंत्री होता है तो राज्य विधानसभा द्वारा चुना जाता है, मंत्रिपरिषद के सदस्य द्वारा नियुक्त किया जाता है, मंत्रिपरिषद की शक्ति को निर्धारित करता है, मंत्रिपरिषद का वेतन निर्धारित करता है। तो निम्न में से कौन से कथन राज्य के मुख्यमंत्री के लिए सही होंगे? तो याद रखिएगा राज्य विधानसभा द्वारा चुना जाता है, केवल एक यहाँ पर सही है राज्य के मुख्यमंत्री के लिए, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम कोई महिला मुख्यमंत्री नियुक्त हुई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में आएगा क्वेश्चन, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर होगा। ठीक है, उत्तर प्रदेश की सबसे पहली महिला थी महिला मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? तो क्या नाम था उनका? तो याद रखिएगा सुचेता जो कृपलानी थी उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनी थी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी? तो इसका आंसर अभी मैंने आपको बताया कौन था, सुचेता कृपलानी पहली मुख्यमंत्री बनी थी, ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश की रहने वाली थी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे तो कौन थे? इसका सही आंसर हो जाएगा रविशंकर शुक्ल, जो थे मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। काफ़ी बार एग्जाम में देखने को मिला है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक दिनों तक आसीन रहने वाले व्यक्ति कौन थे? तो सर्वाधिक समय तक आसीन रहने वाले मुख्यमंत्री थे ज्योति बसु। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे डॉक्टर श्रीकृष्ण सिंह। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, तो क्या हो सकता है सही मिलान? जो उत्तर प्रदेश है उसकी जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी थी। बिहार की जो पहली मुख-, महिला मुख्यमंत्री थी क्या नाम था उनका? राबड़ी देवी। मध्य प्रदेश की जो पहली मुख-, महिला मुख्यमंत्री थी उनका नाम था उमा भारती। और राजस्थान की जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी उनका नाम था वसुंधरा राजे सिंधिया। तो ऑप्शन नंबर है यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, ओडिशा की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी। तो ओडिशा को जो पहली महिला मुख्यमंत्री थी उनका नाम था नंदनी सतपथी। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, भारत के किसी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम दलित महिला थी। तो प्रथम दलित महिला कौन थी? मायावती। इसका सही आंसर हो जाएगा श्रीमती मायावती, इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी थी? तो ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर अभी तक महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। ठीक है, अगला क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया है? तो किस आर्टिकल में परिभाषित किया है? एक सौ सड़सठ का सही आंसर होगा वन सिक्स सेवन। तो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे सभी को मैंने इस वीडियो में कवर किया है। अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो यकीन मानो इसी वीडियो में से क्वेश्चन आएगा। ठीक है, और आपने हमारे पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, आप, आप अगर चाहते हो कि और भी ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो मिलती रहे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करोगे तभी मेरा नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो चलिए इंपॉर्टेंट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।